आज मैं आपके सामने एक ऐसा खुलासा करने जा रहा हूं जिसे जानकर आपके होश उड़ जाएंगे। आप ही बताइए, हम घर का बना खाना क्यों खाते हैं? ताकि हमें hygienic और quality food मिले, हम, हमारे बच्चे और हमारा परिवार स्वस्थ रहे। जाने अनजाने में हम quality food नहीं, हम अनहेल्दी और अनहाइजीनिक फूड खा रहे हैं। हम R.O का पानी इसलिए पीते हैं ताकि हम व हमारे परिवार के सदस्य स्वस्थ रहें, लेकिन उसके बावजूद भी हम बीमार पड़ जाते हैं। क्या आप जानते हैं इसके पीछे कारण क्या है? US जैसे देशों में लोग हेल्थ और healthy food के लिए बहुत ज़्यादा कॉन्शियस हैं, इसीलिए वहाँ के रेस्टोरेंट्स को फूड सेफ्टी अप्रूवल्स लेने पड़ते हैं। और इस अप्रूवल में एक कंडीशन होती है कि रेस्टोरेंट का kitchen high quality stainless steel का होना चाहिए, क्योंकि stainlesssteel एक hygienic प्रोडक्ट होता है। अगर आप मेडिकल में भी देखेंगे तो वहां पर भी tools and equipments high quality stainless steel के बने होते हैं और साथ ही साथ ऑपरेशन में प्रयोग होने वाले बॉडी पार्ट्स भी high quality stainless steel या titanium के बने होते हैं। फ्रेंड्स, अगर आप हर हफ्ते भी रेस्टोरेंट जाते हैं तो पूरे साल भर में आप 50 से 60 दिन बाहर का खाना खाते हैं, जबकि 300 से ज़्यादा दिन आप घर का खाना hygienic समझकर खाते हैं। और हम में से ज़्यादातर लोगों के यहाँ wooden modular kitchen या कारपेंटर मेड modular kitchen लगा होता है। फ्रेंड्स, अगर आप गौर करेंगे तो पाएंगे कि कुकिंग के दौरान जो धुआं, जो नमी, जो मॉइस्चर निकलता है वो वुड एब्जॉर्ब कर लेता है। ऐसा लगातार होने के कारण वो लकड़ी अंदर से गलना और सड़ना शुरू हो जाती है, जिसके कारण उस लकड़ी में फंगस, दीमक, बैक्टीरिया, कीड़े मकोड़े और कॉकरोच पैदा होना शुरू हो जाते हैं, जिनमें से कई कीटाणु आपको खुली आंखों से नहीं दिखाई देते और जब आप कुकिंग करते हैं वो उसमें आ जाते हैं या गिर जाते हैं। ऐसे kitchen में बना हुआ खाना अनहाइजीनिक होता है, जिसके कारण आपके परिवार के सदस्य बीमार पड़ जाते हैं और उस जहरीले खाने को खाने की वजह से आपके बच्चे और आपके परिवार के लोग बीमार पड़ जाते हैं और अनेकों बीमारियों से ग्रस्त हो जाते हैं, जैसे पेट दर्द, loose motion, food poisoning, liver problem, kidney problem. और लंबे समय तक जब ये कीटाणु आपके अंदर जाते रहते हैं तो धीरे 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 वो बैक्टीरिया कैंसर का रूप ले लेते हैं। आपने अपने आसपास बहुत सारे परंपरागत परिवारों में देखा होगा, वो लोग आजीवन रेस्टोरेंट नहीं जाते, वो लोग किसी भी तरह की शराब, गुटखा, तंबाकू का सेवन नहीं करते, वो घर का भोजन को सात्विक भोजन समझकर ही खाते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी उनके परिवार में भी बहुत सारी गंभीर बीमारियां हो जाती हैं और कई बार ऐसे लोग कैंसर से भी ग्रस्त हो जाते हैं। और इनके पीछे जो कारण है वो wooden kitchen है, क्योंकि लकड़ी का गलना और सड़ना एक नेचुरल प्रोसेस है और आप इस तरह के kitchen में बने हुए खाने को स्वास्थ्यवर्धक खाना समझते हैं और धीरे-धीरे वो मंद मंद जहर के रूप में आपके शरीर में बीमारियों को पैदा करता है और इसका आपको बहुत कम समय में पता भी नहीं चलता। भारत में food safety and standard authority of India ने इंडियन रेस्टोरेंट्स को बाउंड कर दिया है कि उन्हें hygienic stainless steel kitchen लगानी होगी, लेकिन सरकार डोमेस्टिक सेगमेंट को बाउंड नहीं कर सकती। इसका इनिशिएटिव तो आपको खुद लेना होगा। इसीलिए आपके घर की kitchen में भी proper ventilation and high quality sanitation system होना चाहिए, और यह संभव है केवल stainless steel modular kitchen में। हर आदमी ये चाहता है कि अपने परिवार को high quality standard of living दे, अच्छा घर, अच्छी गाड़ी, लेकिन वो ये भूल जाता है कि जब तक उसका kitchen hygienic नहीं होगा तब तक उसमें पकने वाला फूड भी hygienic नहीं होगा, और आप जब बीमारियों से ग्रस्त रहेंगे तो आप उन सुख सुविधाओं का इस्तेमाल भी नहीं कर पाएंगे। फ्रेंड्स, इसके लिए ज़रूरी है कि आपके घर का kitchen भी stainless steel का हो, जिससे आपको बहुत सारे फायदे होंगे। क्योंकि stainless steel modular kitchen high quality steel से बना है, इसीलिए ये hygienic है, ड्यूरेबल है, और ड्यूरेबल होने की वजह से आपको बार-बार उस सड़ी हुई गली हुई kitchen को रिप्लेस करने के लिए टाइम, मनी एंड एनर्जी खर्च नहीं करनी पड़ेगी। आपका kitchen hygienic होगा तो उसमें बनने वाला फूड भी hygienic होगा, जिससे आपको बहुत सारा पैसा मेडिसिन पर खर्च नहीं करना पड़ेगा। और दोस्तों, आप जानते हैं कि आज की भागदौड़ भरी जिंदगी में आप पैसा तो बहुत आसानी से कमा लेंगे, लेकिन यदि आप स्वस्थ नहीं रहेंगे तो उसका सुख भी आप नहीं भोग पाएंगे। अगर आप स्वस्थ रहेंगे, आपका परिवार स्वस्थ रहेगा, तो आप पीस ऑफ माइंड के साथ अपने बिजनेस में, अपने प्रोफेशन में, अपनी लाइफ में बहुत अधिक तरक्की कर पाएंगे। एक वुडन modular kitchen बनाने के लिए on an average चार पेड़ काटे जाते हैं, जिससे प्राकृतिक संतुलन बिगड़ जाता है। जब पेड़ नहीं काटे जाएंगे तो प्राकृतिक संतुलन भी नहीं बिगड़ेगा। दोस्तों, मैं आपको stainless steel modular kitchen लगाने के लिए फोर्स नहीं कर रहा हूं, मैं तो केवल आपको आगाह कर रहा हूं, क्योंकि जब आप स्वस्थ भोजन लेंगे तो आप अपनी लाइफ में भी बहुत अधिक तरक्की करेंगे। अगर आप भी अपने घर में stainless steel modular kitchen लगाना चाहते हैं तो आप मेटास लाइफस्टाइल के शोरूम को कांटेक्ट कर सकते हैं। आज लोग स्वास्थ्य के प्रति बहुत सचेत हो रहे हैं, जिसकी वजह से stainless steel modular kitchen की डिमांड डे बाय डे बढ़ती जा रही है और ये कंपनी भी अपने आउटलेट्स पूरे भारतवर्ष में फैलाती जा रही है। आपके लिए एक बिजनेस अपॉर्चुनिटी भी है। अगर आप stainless steel modular kitchen की इंडस्ट्री में आना चाहते हैं तो आप मेटास लाइफस्टाइल की franchisee लेकर भी अपने राज्य में, अपने शहर में एक शोरूम स्थापित कर सकते हैं। आने वाले समय में Mettas lifestyle stainless steel modular kitchen के शोरूम 200 शोरूम्स का आंकड़ा पार कर चुकी होगी। इसीलिए अगर आप अपने राज्य में इस बिजनेस अपॉर्चुनिटी को ग्रैब करना चाहते हैं तो इस कंपनी को कांटेक्ट करें। यदि आप एक हस्बैंड हैं तो अपनी वाइफ के साथ इस वीडियो को जरूर शेयर करें ताकि आप उनको समझा पाएं कि रेस्टोरेंट का भोजन क्यों नहीं करना चाहिए और क्यों घर में पके stainless steel modular kitchen का खाना खाना चाहिए। और यदि आप एक वाइफ हैं तो अपने हस्बैंड के साथ इस वीडियो को जरूर शेयर करें ताकि उनको ये पता चले कि stainless steel modular kitchen में ही hygienic food बन सकता है और वो आपके लिए stainless steel modular kitchen Mettas lifestyle से लगवाएं। इस वीडियो को आप अपने बच्चों को दिखाकर भी समझा सकते हैं कि बाहर का खाना क्यों नहीं खाना चाहिए। अपने और अपने परिवार के स्वास्थ्य के प्रति यदि आप सचेत हैं तो इस वीडियो पे लाइक का बटन जरूर दबाएं और दूसरे लोगों के साथ इस वीडियो को जरूर शेयर करें। मैं डॉक्टर amit maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। स्वस्थ रहें, मस्त रहें, जीवन में हमेशा व्यस्त रहें। जय हिंद, जय भारत।